नमस्ते दोस्तों, sushma real life vlog में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरे छोटे भाई बहन को प्यार भरा आशीर्वाद और मेरे माता पिता, मेरे बड़े भाई बहन को चरण स्पर्श। तो चलिए आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये शाम का टाइम है, साढ़े चार बज रहा है और हम आ गए हैं छत पे, क्योंकि मैं जो गेहूं धुली थी तो फैला दी थी, सूख गया है, तो गेहूं बनाने आ गई हूँ छत पर। और दोस्तों ये सुबह का थोड़ा सा वीडियो है जो मैं दाल भिगाई थी, पीस रही थी, तो बताई थी आप सभी से कि थोड़ा सा मैं दाल जो बेसन था उसको मैं रख दी थी उर्दी का, तो वही मैं बनाने जा रही हूँ rikwach. तो पत्ती मैं ले ले रही हूँ अरबी का, तो है मेरे घर पे। और मुझे शाम हो गया था क्योंकि मेरे भैया का तबीयत ठीक नहीं था दोस्तों, तो मैं बात कर रही थी और मन भी नहीं कर रहा था कि खाना बनाएं, लेकिन रखी थी बेसन तो इसीलिए थोड़ा लेट हो गया खाना भी बनाने में। तो मैं लेके आई हूँ अरबी के पत्तों को, तो इसको साफ़ कर ले रही हूँ, धुली हूँ, धुल के लेके आई हूँ। और इसको ऐसे रेशे जो है सब रेशे निकाल लेना है। तो सारे के सारे अरबी के पत्ते के हम साफ़ कर लिए थे, फिर धुले हैं, फिर धुल के इसको हम कट करके बनाएंगे, पत्ते पे फैला के नहीं बना-, बनाएंगे। एक वीडियो में मैं बनाई हूँ तो पत्ते पे फैला के बेसन लगाई हूँ। और इसको मैं इस तरीके से बना रही हूँ क्योंकि बेसन अगर कम है उर्दी का और rikwach बनाना है दोस्तों, तो ऐसे आप लोग ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। और जैसे साग काटते हैं वैसे मैं इसको छोटा-छोटा काट ले रही हूँ। और मैं ए-, एक पत्ते में से दो भाग कर दी हूँ, आप चाहें तो दो भाग चार भाग कर सकते हैं। तो साग का जो, अ, लंबाई है पत्ते का वो और छोटा-छोटा रहेगा। तो बस हम सारे पत्ते ऐसे ही काट ले रहे हैं। और इसके बाद बेसन में लेके इसमें उन बेसन में नमक तो ऐड ही की हूँ, सारे मसाले ऐड की हूँ। बस हमें बेसन को इसमें मिक्स करना है। और दोस्तों जो बेसन है तो इसको मैं लेके मिक्स कर दे रही हूँ। और थोड़ा सा बेसन मैं निकाल के रख ले रही हूँ कि, अ, मैं जब बनाती हूँ rikwach तो थोड़ा सा जो मसाला है, मसाले के साथ थोड़ा सा बेसन मैं उसमें ऐड कर देती हूँ, अच्छा लगता है खाने में। तो जैसे पकौड़ी बनाते हैं हम लोग, बस ऐसे ही, अम, मैश करना है अच्छे से। और दोस्तों पानी नहीं ऐड करना है। और ये पत्ता है तो अभी नमक भी है इसमें, तो ये थोड़ा सा और गल के, अ, सही हो जाएगा इसका जो मिक्सर है। तो बस ऐसे ही हमें मिक्स कर लेना है। और या तो आप ऐसे पकौड़ी की तरह बना सकते हैं, और नहीं तो जो ऐसे पत्ते वाला लपेटते हैं हम लोग, तो ऐसे भी इसका आकार ऐसे बना के उसको फ्राई करके, कट करके फिर फ्राई करके बना सकते हैं। तो मैं ऐसे ही बना रही हूँ इसको और ऐसे बहुत जल्दी भी हो जाता है। तो सारे के सारे पहले जितने बेसन है सारे पकौड़ी मैं एक साइज़ का बना के पहले रख ले रही हूँ। अब बड़ा छोटा जैसे भी पकौड़ी बना सकते हैं। तो फिर चलते हैं हम इसको फ्राई करने। और दोस्तों, जो भी मेरे दीदी भाई वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, इतनी पकौड़ी हो गई है, बना ली हूँ मैं सारे के सारे पकौड़ी। अब इसको मैं फ्राई कर ले रही हूँ। तो कढ़ाई में मैं डाल दी हूँ सरसों का तेल और कढ़ाई गरम था और थोड़ा सा तेल गरम हो जाए तो फिर मैं इसको फ्राई कर ले रही हूँ। और दोस्तों, ध्यान रखने की बात यह है कि हमें एकदम हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, मीडियम फ्लेम या लो फ्लेम पे ही हमें पकाना है इसको, क्योंकि हाई फ्लेम पे रहेगा तो पकने को तो ऊपर से पक जाएगा लेकिन अंदर से वो थोड़ा कच्चा ही लगेगा। तो इसलिए हमें इसको एकदम मीडियम फ्लेम पे हमें धीमे धीमे आंच में इसको पकाना है। तो मैं कढ़ाई ऐसे घुमा दी हूँ क्योंकि पलटने में इधर उधर हो जाएगा तो कढ़ाई में चिपक जाएगा बेसन। और फिर हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और दोस्तों देखिए, इस कलर का हो गया है ये जो अरबी का पकौड़ी है। तो बस ऐसी कलर में हमें इसे निकाल लेना है क्योंकि धीमी आंच में पकाई हूँ मैं और बहुत अच्छे से पक भी गया है और फूला फूला है एकदम। और दोस्तों बहुत अच्छा ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी बहुत अच्छा लग रहा था खाने में। तो जितने पकौड़ी हैं उतने पकौड़ी मैं निकाल ली थी। और दोस्तों इसमें मैं दे दी हूँ मेथी का तड़का और तड़का हो गया तो इसमें मसाला ऐड कर दी हूँ और नमक। अब इसको अच्छे से हम पहले पका ले रहे हैं। तो जो बेसन मैं घोली थी वो बेसन भी इसमें मैं ऐड कर दे रही हूँ। तो दोस्तों यही है बेसन, तो थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करके मैं बेसन भी ऐड कर दी हूँ और इसको मैं मसाले के साथ अच्छे से पका ले रही हूँ। तो जब तक तेल मसाले से अलग ना होने लगे तब तक हमें पकाना है। तो इसको मैं ढक दे रही हूँ और ढक के दोस्तों मैं पका ले रही हूँ। और दोस्तों मसाला भी पक चुका है अच्छे से, नीचे से कढ़ाई में पकड़ने भी लगा है। तो अपने आवश्यकता अनुसार हम इसमें पानी ऐड कर दे रहे हैं। तो मुझे थोड़ी ग्रेवी चाहिए और एकदम सूखा सब हमें नहीं चाहिए था ये सब्ज़ी, थोड़ी ग्रेवी वाली चाहिए था। तो बस अपने आवश्यकता अनुसार हम इसमें पानी ऐड कर दे रहे हैं। और दोस्तों नमक मैं पहले से ही ऐड कर दी हूँ तो इसलिए हमें नमक नहीं ऐड करना है। और नमक थोड़ा कम ही ऐड करना था क्योंकि जो पकौड़ी है उसमें भी नमक था। तो दोस्तों ग्रेवी को ढक दी थी और ग्रेवी उबलने लगा है तो इसमें जो अरबी का पकौड़े बनाए थे ग्रेवी में दोस्तों सारे के सारे पकौड़े डाल देना है आपको। और इसको फिर धीमी आंच करके 10 मिनट और पका लेना है। और 10 मिनट बाद दोस्तों ग्रेवी अपने हिसाब से अगर कम चाहिए तो थोड़ा सा और पका लेना है। तो बस बन के रेडी है। तो आप लोग एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा।
नमस्ते दोस्तों, तो रेसिपी हमारी कैसी लगी आप सभी को कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और मिलते हैं हम आप सभी से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।